करनाल में प्राइवेट डॉक्टरों ने रोश्च स्वरूप OPD बंद करने का फैसला लिया है आपको बता दे कि करनाल में इंडियन मेडिकल एसोसियेशन के बैनर तरे प्राइवेट डॉक्टर्स ने फैसला लिया है कि वह एक सप्ता यानि 8 फरवरी से 14 फरवरी तक 2 घंटे सुबह 9 बजे से 11 बजे तक OPD बंद रखेंगे आपको बता दे कि डॉक्टर्स ने ये फैसला इसली लिया है क्योंकि Central Council of Indian Medicine ने आई उर्वेट से जुड़े हुए डॉक्टर्स को सरजरी करने की परमिशन दे ली है ऐसे में IMA doctors की तरफ से इस बात का विरोध किया जा रहा है कि जिन doctors ने पढ़ाई आयूर वेद की की है तो उन्हें सरजरी करने की परमिशन कैसे दी जा रही है क्योंकि उन्होंने पढ़ाई भी सर्जरी से जुड़ी नहीं की है और ना ही उन्हें सर्जरी से जुड़ी प्रैक्टिस है और ना ही जानकारी अगर कोई केस खराब होता है तो उसका प्रभाव डॉक्टरी प्रोफेशन पर पड़ेगा जिसका खाम्याजा आने वाले समय में सबको उठाना पड़ेगा इसलिए IMA के बैनर तले सभी प्राइवेट होस्पिटल के डॉक्टर सी कठे हुए और उनकी तरफ से फैसला किया गया कि वो इस फैसले का विरोध करते हैं और इसके कारण वो एक सब्ताह तक दो घंटे OPD आपको बता दे कि CCIM ने आयूर्वेट से जुड़े डॉक्टर्स को तक्रीबन 50 से ज़्यादा सरजरी करने की इजाज़त दे दी है जिसका विरोध डॉक्टर्स कर रहे हैं पद्दी के अगेंस्ट नहीं है हमारा प्रोटेस्ट मिक्सिंग ऑफ पैथीज के अगेंस्ट है मेरे बहुत सारे सीनियर सर्जन्स यहां पर आने स्टेटिस्ट हैं जो आपको इसको डिटेल में बता सकते हैं मैं सिर्फ करनाल की जनता को यह आयमे सेक्रेटरी होने के नाटे इंफोर्मिशन देना चाहता हूं कि हम इस प्रोटेस्ट में मौर्निंग नौ से ग्यारा आठ से लेके चौदान तारिक तक ओपीडी बंद रखेंगे हम ब्लाग बैजिस पहनेंगे और कल शाम को हमारा इवनिंग में 7 पीम तो यह आप देखा लॉफ एडिन मेडिसन है उन्होंने एक ओर्डर दिया था कि जो चपन याठावन की सरजरी है आयरुवेदिक दॉक्पर्स को अलाव की जाए उसके गेंस्ट हमने एक प्रोटेस्ट किया था उसमें हमने एक प्रोटेस्ट की थी एक के डिमस्टेशन की थी और हमने डिसी साब को एक जापन भी दिया था प्रधान मंत्री के नाम उसके बाद भी कोई सरकार ने एक और और पास कर दिया 2030 में वह MBBS, BMS और BHMS जिसका कहने का मतलब है कि एलोपेथी, आयरुवेदा और हुमोपेथी और हमने ये सुना है कि युन डियागनोसिस बनाना बहुत जरूरी होता है, अगर आप एक एलोपेथी हैं, तो आपको अपनी पैथी में रहते हुए सारा कुछ करना है, आपने डियागनोसिस भी बनाना है, आपने ट्रीटमेंट भी उसी हिसाब से करना है, तो आप मौडरन मेडिसन की चीज़ों को मत कीजिए, इस्तमाल मत कीजिए, एनस्तीसिया कैसे देंगे, अगर किसी का अपेंडिक्स करना है, एलोपेसी वाला वो अपेंडिक्स कैसे ऑपरेट करेगा, बिना बेहोशी के करेगा, या बेहोशी देगा, बेहोशी देगा, तो क्या वो जड़ी बूटियां सुंगा के दे अपना कीजिए कोई दिक्कत नहीं है कलको कॉम्प्लिकेशन होती है मरीज को तो उसकी जवाबदारी कौन लेगा कॉम्प्लिकेशन होने के बाद में आप दूसरे modern medicine के पास जाएंगे आप करा केस को खराब हो गया खराब केस को डील करने के लिए modern medicine वाले, खराब करेंगे दूसरी पैथी वाले, मगर उसके बाद जो problems और complications भुगत नहीं है, वो modern medicine को भुगत नहीं है, क्यों, ऐसा क्यों, सरकार ने क्या इस बारे में सोचा है, mix कर दें, डॉक्र अरुन ने जैसे बताया कि 2030 में government ये करना च चाहती है कि सारी पैथी को mix करके common course बना दें, तो MBBS को खतम कर देना चाहते हैं, MD, medicine, MD, MS, surgery, gynae, super specializations, DM, MCH, इन सब को खतम करके एक common पैथी बना दें, खिचड़ी बन गई, ठीक है, पकाए जाओ, खाए जाओ, क्योंकि government healthcare infrastructure पे, healthcare पे पैसा खर्च नहीं करना चाहती है, तो वो इस तरीके की policies बना रही है, कि कम से कम खर्चे में आदमी लोगों को maximum सुविधा दे सके, मगर यह सुविधा नहीं है, असुविधा रहेगी, patient को नहीं मालूम वो क्या करेगा, complications होगी, problems होगी, deaths होगी, सब कुछ होगा, मगर patient सफर करेगा, तो हमारा कहना यह है, अगर होमोपैथी में रहते हुए, modern medicine को यूज नहीं करेंगे, किसी भी तरीके से, चाहे वो diagnosis बनाने में हो, चाहे वो treatment में हो, या उसकी medicines देने में हो, आप Allopathy को यूज नहीं करेंगे, आपका नाम? जोती गारण, वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.